हेलो दोस्तों, Gudia Little Garden में आप सभी का स्वागत है। आप ये देख रहे हैं चांदनी का प्लांट है जो कि कटिंग से लगाया हुआ है और डबल पेटल। तो इसमें करना क्या है, अब हल्की हल्की प्रूनिंग करनी है, खाद देनी है, क्योंकि अब इनमें जो परमानेंट प्लांट होते हैं समर में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो दोस्तों देखिए ये हिबिस्कस है जो कि इसमें भी फूल आएँगे भर भर के। तो हमें करना क्या है, नीचे से गुड़ाई करके गोबर की खाद आपके पास है तो आप दे सकते हैं। और देखिए इसमें अपराजिता है, अपराजिता के भी प्लांट है जो कि डोरमेंसी में चले गए थे, सारे पत्ते पीले होकर जितने भी परमानेंट प्लांट है सारे झड़ जाते हैं। तो दोस्तों हमें करना क्या है, खाद देनी है। और जैसे कि देख रहे हैं आप ये एक डाल है तो इसे अगर हम ऊपर की टिप कट करेंगे तो इसमें से दो तीन ब्रांच निकल के आएँगे और इनकी ग्रोथ की समय अभी है, जैसे जनवरी फरवरी में इनकी नई नई ब्रांचेस निकल के आते हैं। तो हमें यही काम करना है। तो देखिए ये मैं गोबर की खाद ले ली, सड़ी हुई है दोस्तों, सड़ी हुई गोबर की खाद लीजिए। ये देखिए चाय पत्ती जो कि जो हम घर पे चाय बनाते हैं तो उसे अच्छी तरह से धो ले और सुखा कर इसे हम पौधे में दे सकते हैं। तो इससे हमारा फूल भी बहुत अच्छा आएगा और नई नई ब्रांचेस भी बहुत सारे आएँगे। तो मैं ये कर रही हूँ। तो अगर आपके पास गोबर की खाद है तो आप केमिकल भी यूज कर सकते हैं, गोबर की खाद भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए ये मेरे पास फोर ओ क्लॉक के प्लांट है, इस पे ही लगी हुई है और कोलियस भी है। तो ये देखिए ये मेरे जो अड़हुल के पौधे हैं सफ़ेद वाले इस पे आते हैं और ये मैं जो बैग होते हैं वो ख़राब हो चुके थे तो इसमें ही मैं लगा दी, बहुत बड़ी बैग है। तो देखिए दोस्तों इसमें हमेशा फूल आते हैं, विंटर हो, बरसात हो या ठंड के दिन हो, गर्मी हो, बरसात हो, जो हो, बारह महीना इस पे फूल आते हैं। सफ़ेद वाले अड़हुल के पौधे देसी वाले हैं। तो देखिए इसमें भर भर के फूल आते हैं, पर इनकी जो साइज है वो ठंड में छोटी हो जाती है। तो इसमें देखिए मैं अब गुड़ाई करके खाद देने वाली हूँ और हर पौधे में मैं देने वाली हूँ। जितने भी मेरे परमानेंट प्लांट है, जैसे हो गए हमारे अड़हुल के पौधे, चांदनी का प्लांट, एक चोरा, बोगनविलिया तो अभी फ्लावरिंग कर रही है। जितनी भी हमारे पास परमानेंट प्लांट होते हैं दोस्तों, टिकोमा, सब में मैं यही सब काम करने वाली हूँ। जनवरी फरवरी से ही स्टार्ट हो जाते हैं इनकी ग्रोथ, फूल भी अच्छे आते हैं, गर्मियों में भर भर के फूल आएँगे। तो इसमें मैं सारी इसलिए दे दी क्योंकि ये बहुत बड़े बैग में लगी हुई है। तो इसमें पाँच छः मुट्ठी तो गोबर की खाद थी और दो तीन मुट्ठी चाय पत्ती जो दी वही। अब इसमें हमें इसको ऊपर से इस तरह से मिट्टी डाल देना है खाद देने के बाद, और फिर हमें पानी दे देना है। तो हर प्लांट पे मैं इसी तरह से काम करने वाली हूँ और इनकी हल्की हल्की प्रूनिंग करनी है। तो देखिए कटर लाई और सैनिटाइज़र से अच्छी तरह से इसे पोंछ लेना है दोस्तों। और देखिए जो नीचे की जितनी भी मेरे इसमें टहनी है जो निकली हुई है उसे मैं कट करके हटा दूँगी, क्योंकि इसमें कोई फ़ायदा नहीं, फूल तो आते हैं तो मेरे गार्डन में कम जगह है तो मैं इसे नीचे रखी हूँ और इनके जितने भी ब्रांच है उस तरफ झुका दी। ये देखिए आप देख सकते हैं इस तरह से। तो दोस्तों एडजस्ट करना पड़ता है जैसे तैसे। और ऊपर की जो हमारी देखिए पतली पतली जो ऊपर की जो है टहनी उसे कट करना। दोस्तों आप भी ज़रूर कट करें, कट करेंगे तो हमारा एक जो ब्रांच है उससे दो तीन ब्रांच आएंगे और फूल भी हमारा ज़्यादा आएगा, पौधा में भर भर कर फूल आएंगे। देखिए फूलों का लालच नहीं करना, अगर आपके प्लांट पे कलियां हैं तो फिर भी आप कट करें, उस फिर हमारे जो पौधे में ज़्यादा फूल आएंगे। दोस्तों जैसे कि आप एक टहनी पे देख रहे इतनी सारी, तो उस पे जब फूल आएंगे दो तीन टहनी पे फूल आएंगे, बहुत बहुत भर भर के आएंगे। तो फिर हमें प्रूनिंग करने के बाद देखिए पानी में मैं खा पानी दे दी, पॉली बैग जो बैग में लगे हुए हैं पौधे, और ये जितनी भी ब्रांच निकले हैं देखिए जो कटिंग हमारे निकले इसकी मैं कटिंग बनाकर और लगा लूँगी। और देखिए दोस्तों ठंड दिन, ठंड के जो मौसम होते हैं उसमें कलियाँ छोटी छोटी रहते हैं, कर्ल हो जाते हैं पत्तियाँ भी, तो वो सारी मैं ऊपर की जितनी भी थी हटा दिया। देखिए टिकोमा में भी हल्की हल्की देखिए ग्रोथ हो रही है, देखिए ग्रीन ग्रीन पत्ते आपको दिख रहे हैं, वो सब नए हैं और इनका अब समय आ चुका है, इन सब में अब फ्लावरिंग होने का समय आ चुका है। अब विंटर गार्डन अब धीरे धीरे अलविदा बोलेंगे, अभी बहुत समय है, दो तीन महीने हैं अभी भी इनके पास। और देखिए इतनी सारी मैं कटिंग निकाली, जितनी भी पत्तियां हैं सारी हटा लेनी है। अब पाँच छः इंच की कटिंग हम जो हम लगाते हैं तो बहुत आसानी से लग जाती है। तो आप मिट्टी और बालू ले लें कटिंग लगाने के लिए, और कटिंग को आप लगाने के बाद दोस्तों छाया में रखें जहां हल्की हल्की धूप आए, और कटिंग लगाने के बाद हिलाना नहीं है कटिंग को। और हमारा जो है नोड एरिया होना चाहिए, जैसे देख रहे हैं आप पत्तियों के पत्तियों के पास जो होते हैं वो नोड एरिया होता है, और उससे दो तीन नोड एरिया हमारे जो मिट्टी के अंदर जाना चाहिए। तो दोस्तों देखिए मैं इसी तरह से सारी लगा ली और इसे पानी दे दी, और ऐसी जगह पे रखना है जहाँ हल्की हल्की धूप आए। बाय।